दोस्तों, वो कहावत तो सुनी होगी आपने कि लोहा लोहे को काटता है, और हरीश रावत ने भी इसी कहावत को एक बार फिर से सिद्ध कर दिया। नमस्कार, आज का अखबार क्या पढ़ा आपने? देर रात कांग्रेस की सूची जारी हुई। News World India ने भी देर रात 12 बजे इस सूची को आपके सामने रखा। एक एक धुरंधर जो कि अब तक तिरपन प्रत्याशी को चुनावी रण में उतारा गया, उनके नाम News World India ने सबसे पहले आपको दिखाए। लेकिन आज मसला कुछ और है। सियासत की कहानी में अखबार में छिपे उस अध्याय से जुड़ा है जिसमें हरीश रावत ने उस कहावत को सिद्ध कर दिया जहां पर लोहा लोहे को काटता है। यह बात मैं क्यों कह रहा हूं? दरअसल खबर यह है कि कांग्रेस ने तिरपन रणबांकुरों का ऐलान तो कर दिया, जिसमें पार्टी ने तमाम चेहरों को शामिल किया, लेकिन अभी पिक्चर बाकी है। और अगर हरीश रावत की चली तो हरीश रावत एक बार फिर से एक तीर से तीन शिकार करेंगे। तीन शिकार। सियासत के नजरिए से हरीश रावत वहां सोचना शुरू करते हैं जहां हरक सिंह रावत शायद सोचना बंद करते हैं। हरक सिंह रावत की एंट्री कांग्रेस के घर के भीतर भले ही कांग्रेसियों को सुकून पहुंचा रही हो, लेकिन हरीश रावत ने लगता है कि उस कहानी के अंत यहीं खत्म नहीं किया है, क्योंकि यहां से पिक्चर अब शुरू हो रही है। आप कहेंगे कि दरअसल मसला है क्या? खबर यह है कि कांग्रेस हरक सिंह रावत को चौबट्टा खाल से चुनावी रण में उतार सकती है। चौबट्टा खाल, हरक सिंह रावत की पसंद डोईवाला रही, केदारनाथ रही, लैंसडाउन रही, लेकिन चौबट्टा खाल का मसला क्या है? चौबट्टा खाल ही क्यों? और हरीश रावत ने क्या सियासी अदावत निकालने के लिए चौबट्टा खाल का दाव हरक सिंह रावत के सामने चल दिया? तो आप समझिए कहानी है क्या। इस अखबारों की सुर्खियों के मुताबिक हरीश रावत ये चाहते हैं कि हरक सिंह रावत चौबट्टा खाल से चुनावी रण में कूद जाएं, जहां से सतपाल महाराज बीजेपी के चेहरे हैं। वही सतपाल महाराज जो हरीश रावत के साथ जिनका 36 का आंकड़ा रहा। हरीश रावत जब सत्ता पर काबिज नहीं हो पाए बतौर मुख्यमंत्री, तो माना गया कि सतपाल महाराज ने ही कांग्रेस आला कमान के सामने रोड़ा अटका दिया था। सतपाल महाराज पूर्व कांग्रेसी, और जिस वक्त समूची कांग्रेस बस पे सवार होकर 2016 में जा रही थी हरक सिंह रावत के नेतृत्व और विजय बहुगुणा के नेतृत्व में, तब उस वक्त पर्दे के पीछे भूमिका सतपाल महाराज ही अब।
और सतपाल महाराज के साथ हरीश रावत की कभी बनी ही नहीं। अब ऐसे में हरीश रावत ने तय किया कि क्यों ना एक तीर से तीन शिकार कर दिए जाए। पहला, हरक सिंह रावत को चौबट्टा खाल उतार दिया जाए। चौबट्टा खाल में अगर हरक जीते तो सतपाल हारेंगे और सतपाल हारेंगे तो उनकी सियासी अदावत पूरी हो जाएगी, और अगर हरक हारेंगे तो हरक की हनक कम हो जाएगी। और ऐसे में सियासत की पिच पर हरीश रावत एक बार फिर से माहिर खिलाड़ी बन जाएंगे। तो क्या वाकई में चौबट्टा खाल से हरक सिंह रावत चुनावी रण में कूदेंगे? यह ठीक उसी तरह होगा। याद कीजिए दोस्तों, जब 2012 में ऐसा ही एक दाव हरीश रावत ने रुद्रप्रयाग का भी चला था, तब उस वक्त हरक सिंह रावत रुद्रप्रयाग में अपने साड़ू भाई के सामने चुनावी रण में कूदे थे और डोईवाला से चुनाव लड़ना चाह रहे थे, लेकिन वो मुराद पूरी नहीं हुई। हरक सिंह रावत उस वक्त चुनाव जीते, ना सिर्फ बल्कि अपने साड़ू भाई मातवर सिंह कंडारी को हराया, बल्कि वो सियासत में इतने मजबूत होकर उभरे कि हरीश रावत के सामने ही चुनौती बन गए। यही सियासत है। आज हरक की चल नहीं रही, आज हरीश इस बात को समझ रहे हैं, लेकिन रावत वर्सेस रावत, क्योंकि सतपाल महाराज भी रावत ही हैं। यही है सियासत की असली कहानी। अब देखते हैं कि हरक चक्रव्यूह में फंसते हैं या फिर हरक चक्रव्यूह को भेद देते हैं। चौबट्टा खाल क्या वाकई होगा घमासान? हुआ तो हरीश रावत की जीत पक्की है, क्योंकि हरक जीते तब भी हरीश जीते और सतपाल महाराज अगर हारे तो भी हरीश रावत जीते। यही है सियासत और यही है हरीश रावत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।